जय हिंद प्यारे बच्चों, मैं अंकुश तोमर आपका WIFIEXAM में स्वागत करता हूँ। आपके लूसेंट फिजिक्स की कंसेप्चुअल क्लास है, जिसमें आज हम चैप्टर नंबर 25 speed of sound, ध्वनि की चाल को हम करने वाले हैं। ध्वनि की चाल जो चैप्टर है उसको करने वाले हैं। कंसेप्चुअल क्वेश्चन है सभी। तो दो चैप्टरों के आज कंसेप्चुअल क्वेश्चन कराऊंगा। एक हमारा ध्वनि की चाल है चैप्टर नंबर 25, और चैप्टर नंबर 26 जो है वो है वायु स्तंभों के कंपन, vibration of air column, वायु स्तंभों के कंपन, vibration of air column, इनके क्वेश्चन हैं। तो ये आज कराने जा रहे हैं। तो भाई ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे शेयर करें, सब्सक्राइब कर दे जो चैनल पे नए हैं, और ज़्यादा समय ना लेते हुए क्वेश्चंस को स्टार्ट करता हूँ। देखिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है। पहला क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ भाई। speed of sound कहाँ पे अधिकतम होगी? यहाँ पर साफ साफ ये क्वेश्चन तो बड़ा इजी है। speed of sound किस में होगी मैक्सिमम? आयरन, सॉलिड में अधिकतम होती है ना, तो सॉलिड कौन है यहाँ पर? आयरन, ऑप्शन आ गया डी। ध्वनि की चाल, वायु में ध्वनि की चाल, एयर में speed of sound निर्भर नहीं करती प्रेशर पर, प्रेशर दाब पर, ऑप्शन आ गया हमारा ए, प्रेशर पर डिपेंड नहीं करती। गैसों में ध्वनि की चाल निर्भर करती है, गैसों में ध्वनि की चाल, गैस में जो speed of sound है वो किस पर डिपेंड करती है? ऑप्शन नंबर हमारा बी, इलास्टिसिटी, इलास्टिसिटी और डेंसिटी, इलास्टिसिटी और डेंसिटी, घनत्व और प्रत्यास्थता, हिंदी में लिखा हुआ है, इंग्लिश में मैंने लिख दिया, घनत्व और प्रत्यास्थता पर, ऑप्शन आ गया हमारा बी। क्वेश्चन नंबर फोर है। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या कहता है भाई, ये जो प्राध्वनिक वायुयान होता है ना, सुपरसोनिक प्लेन, ये क्या होता है, किस स्पीड से उड़ते हैं? ये उड़ते हैं ध्वनि की चाल से ज़्यादा, ध्वनि की चाल से अधिक चाल पर, और आपका ऑप्शन आ जाएगा सी, मो स्पीड कितनी है इसकी, मोर देन है साउंड की स्पीड से, तो ऑप्शन आ गया सी। Question number five, question number five में कहता है भाई, क्वेश्चन नंबर फाइव में कहता है किसी गैस में ध्वनि की चाल, किसी गैस में ध्वनि की चाल वी क्या होता है, प्रोपोर्शनल होता है रूट टी के, या टी की पावर वन बाई टू इसे बोल सकते हैं हम। तो आपका ऑप्शन आ जाएगा सी, फिफ्थ का ऑप्शन आ गया भाई C. Question number six, question number six है चार एवं एक वायुमंडलीय दाब, यानी कि प्रेशर दिया हुआ है, पी वन चार है एटमॉस्फेरिक प्रेशर और पी टू है वन एटमॉस्फेरिक प्रेशर। इन पर कहता है ध्वनि की चालों का रेशियो क्या होगा, speed of sound का ratio V one ratio V two क्या होगा। भाई एक बात बताओ, जब हमने बताया है कि वायु में प्रेशर पर डिपेंड नहीं करता, वायु में प्रेशर पर डिपेंड नहीं करता चाल, ठीक है। तो जब नहीं डिपेंड करता तो रेशो क्या आएगा, वन रेशो वन सेम रहेगी, तो क्या आ जाएगा वन रेशो वन, और सिक्स का हमारा आ जाएगा ए, सिक्स का क्या आ जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर हमारा सेवन। क्वेश्चन नंबर सेवन ये कहता है कि भाई वायु में ध्वनि की चाल संबंधी speed of sound के जो रिलेटेड है लाप्लास ने करेक्शन दिया था। क्यों ज़रूरत पड़ी थी लाप्लास करेक्शन की? लाप्लास करेक्शन की ज़रूरत इसलिए पड़ी थी क्योंकि भाई साउंड के चलने से ताप नियत नहीं रहता, टेम्परेचर कांस्टेंट नहीं रहता है, बदलता रहता है। और जब टेम्परेचर बदलता रहता है तो कौन सा प्रक्रम होता है? एडिबैटिक प्रोसेस, रुद्धोष्म प्रक्रम, एडिबैटिक प्रोसेस क्या होता है? एडिबैटिक, भाई एडिबैटिक प्रोसेस होता है, ठीक है, एडिबैटिक प्रोसेस होता है। Gamma equals to C P upon C V का करेक्शन लगाया था, gamma equals to C P upon C V का करेक्शन लगाया था लाप्लास ने, ठीक है। तो आपका ऑप्शन आ गया, सॉरी सेवन्थ का बी, मैंने सी पहले ही पता नहीं कहाँ था, क्या आ गया हमारा बी। क्वेश्चन नंबर एट, किसी गैस में उत्पन्न ध्वनि तरंगे कैसी होती है? गैस में जो साउंड वेव होती है वो लॉन्गिट्यूडनल होती है। कैसी होती है? लॉन्गिट्यूडनल, अनुदैर्ध्य, लॉन्गिट्यूडनल होती है, गैस में अनुदैर्ध्य तरंगे होती है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या आ गया हमारा एट्थ का सी, और एट्थ का ऑप्शन आ गया हमारा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं भाई, क्वेश्चन नंबर नाइन, ये आ गया हमारा one degree Celsius temperature increase होने पर कितनी चाल बढ़ जाएगी? वन डिग्री सेल्सियस इंक्रीज होने पर कितनी चाल बढ़ जाती है? टेम्परेचर पर जो डिपेंड चाल होती है V T equals to V naught plus zero point six one, कितनी होती है? वह जीरो पॉइंट सिक्स वन।
ठीक है, और टी डिग्री सेल्सियस, ये होता है हमारा फॉर्मूला टेम्परेचर पर। तो एक डिग्री सेल्सियस बढ़ाने पर कितनी चाल बढ़ जाएगी? 0.61 मीटर पर सेकंड से बढ़ जाएगी। और आपका ऑप्शन क्या आ जाएगा? ऑप्शन आ जाएगा आपका सी। क्वेश्चन नंबर टेन, गैसों में ध्वनि की का वेग स्वतंत्र है किससे? गैस में स्पीड ऑफ साउंड किससे मुक्त है? गैस में स्पीड ऑफ साउंड किस पर डिपेंड नहीं करती? प्रेशर पर। तो किससे फ्री है ये? प्रेशर से। और ऑप्शन आ जाएगा टेन का बी हमारा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, देखो नमी में जो नमी होती है भाई, नमी में जो चाल दी है वी एम दी है मॉइस्चराइजेशन की, और सूखी शुष्क वायु में ड्राई स्पीड दी है वी डी। तो ये कहता है कि ताप एवं दाब नियत रहने पर क्या होगा? भाई ताप एवं दाब नियत रहने पर, प्रेशर और टेम्परेचर नियत रहने पर जो मॉइस्चराइज में चाल होती है ना, स्पीड होती है, वो ज़्यादा होती है ड्राई एयर से, ठीक है। तो मॉइस्चराइजेशन, मॉइस्चराइज एयर में, नम वायु में शुष्क वायु की अपेक्षा चाल ज़्यादा होती है, तो वी एम ग्रेटर देन होगा वी डी, और ऑप्शन आ जाएगा आपका इलेवन का ए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व भाई, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में क्या कहा है? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में कहता है कि ध्वनि तरंग, तरंगे साउंड वेव हवा से जल में प्रवेश करती है तो कौन नियत रहता है? ऑलवेज मीडियम चेंज होने पर फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती, फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती, तो आपका ऑप्शन आ गया भाई ट्वेल्व का बी, ट्वेल्व का ऑप्शन आ गया बी। फ्रीक्वेंसी एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाने पर कभी चेंज नहीं होती, चाहे वो साउंड हो चाहे वो लाइट हो। Question number thirteen, question number thirteen में कहा है कि यदि तरंग की लंबाई का मान आधा कर दिया जाए तो ध्वनि की चाल क्या हो जाएगी? यानी कि लेंथ v इक्वल्स टू होता है भाई हमारा फ्रीक्वेंसी इनटू वेवलेंथ, ठीक है। क्या कह रहा है? लेंथ को क्या कर दिया जाए? आधा कर दिया जाए, तो भाई वेलोसिटी भी क्या हो जाएगी? आधी हो जाएगी। वेलोसिटी भी क्या हो जाएगी? आधी हो जाएगी। और आपका ऑप्शन आ जाएगा ए, थर्टीन का ऑप्शन आ गया ए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में क्या कहा है कि भाई ध्वनि का वेग गैसों की तुलना में, क्या कहा है? साउंड की स्पीड जो है गैसों की तुलना में ठोसों में अधिक होती है। क्यों भाई? सॉलिड की जो है ना इलास्टिसिटी भी ज़्यादा होती है, प्रत्यास्थता भी और डेंसिटी भी, दोनों ही ज़्यादा होती है, दोनों ही ज़्यादा होती है, ये वजह है। इलास्टिसिटी और डेंसिटी दोनों ही ज़्यादा होती है, और यानी कि प्रत्यास्थता और घनत्व दोनों ही अधिक होते हैं। तो ऑप्शन क्या होगा हमारा? फोर्टीन का ऑप्शन होगा बी। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या है? पंद्रह कहता है भाई हमारा कि भाई किसी गैस में ध्वनि की चाल वी, उसी गैस के अणुओं की वर्ग माध्य मूल चाल V R M S, V और वी आर एम एस का रेशियो क्या होता है? वी और वी आर एम एस का जो रेशियो होता है वो आता है हमारा गामा अपॉन थ्री के इक्वल, गामा अपॉन थ्री के इक्वल होता है। ठीक है, तो आपका ऑप्शन क्या आ जाएगा? फिफ्टीन का ऑप्शन आ जाता है डी। तो इस तरह हमारा चैप्टर नंबर ट्वेंटी फाइव के क्वेश्चन कंप्लीट हो जाते हैं। अब चैप्टर नंबर ट्वेंटी सिक्स को करते हैं हम। देखिए भाई अब चैप्टर हम स्टार्ट करते हैं, जो चैप्टर नंबर हमारा ट्वेंटी सिक्स है उसके क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। Vibration of air column, ठीक है, vibration of air column chapter number twenty six के क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम। देखिए पहला क्वेश्चन मैं लगा देता हूँ आपके सामने। भाई ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करो यार, आप लोगों के भरोसे ही तो यहाँ बैठे हैं ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे। देखो ये कह रहा है निम्न में से कौन एक सबसे ज़्यादा सुरीली आवाज़ देगा, कौन एक सबसे ज़्यादा सुरीली आवाज़ देगा? तो जो सबसे ज़्यादा सुरीली आवाज़ होगी वो होगी ओपन आर्गन पाइप, खुला आर्गन पाइप। तो पहले का ऑप्शन हो जाएगा ए, ठीक है, खुला आर्गन पाइप में सबसे ज़्यादा सुरीली आवाज़ आती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक खुले आर्गन पाइप के मुंह को एकाएक बंद करने पर आवृत्ति पर क्या प्रभाव पड़ेगा? आवृत्ति पर क्या प्रभाव पड़ेगा? देखो खुले आर्गन पाइप की जो फ्रीक्वेंसी होती है, मूल आवृत्ति न्यू इक्वल्स टू होता है वी अपॉन फोर एल, जबकि बंद आर्गन पाइप की वी इक्वल्स टू क्या होती है? वी अपॉन टू एल, ठीक है, वी अपॉन टू एल। एक मिनट रुकना भाई, उल्टा हो गया ये, ये टू एल तो है खुले की और फोर एल है बंद की। तो देखियो क्या हो गया, फ्रीक्वेंसी डायरेक्ट बंद में क्या हो गई, आधी हो गई। बंद होते ही क्या हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी आधी हो जाएगी। बंद होते ही फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, आधी। तो सेकंड का ऑप्शन आ जाएगा बी, सेकंड का ऑप्शन आ जाएगा आपका बी।
देखिए भाई क्वेश्चन नंबर थ्री कहता है दोनों सिरों पर खुले आर्गन पाइप में क्या उत्पन्न होता है। दोनों सिरों पर जो खुले आर्गन पाइप होते हैं ना, उनमें सम और विषम दोनों तरह के हार्मोनिक्स होते हैं, ओड एंड इवन हार्मोनिक्स सन्नादी दोनों तरह के होते हैं, ठीक है। हार्मोनिक्स सन्नादी बोलते हैं, दोनों तरह के सन्नादी उत्पन्न होते हैं। और इसका आ जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, थ्री का ऑप्शन क्या आ जाएगा, सी आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर पे चलते हैं। फोर, ये लो जी क्वेश्चन नंबर फोर, बंद आर्गन पाइप में कैसे होता है? बंद आर्गन पाइप में केवल विषम ओड हार्मोनिक्स। बंद आर्गन पाइप में कैसे होता है भाई? ओड हार्मोनिक्स, विषम सन्नादी उत्पन्न होते हैं, तो ऑप्शन आएगा ए। ये क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा। क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर आर्गन पाइप या आर्गन नली के कंपन में खुले सिरे पर सदैव, देखो ओपन सिरा, ओपन सिरे पर हमेशा क्या बनता है? हमेशा बनता है एंटीनोड। एंटीनोड को बोलते हैं प्रस्पंद, ठीक है। और बंद सिरे पर अगर ये सिरा बंद होता है तो बंद सिरे पर बनता है नोड। क्या बनता है? नोड। इसे बोलते हैं निस्पंद, प्रस्पंद और निस्पंद, ठीक है। तो इसमें देखिए क्या आएगा आपका, प्रस्पंद बनेगा खुले सिरे पर, एंटीनोड बनेगा और बंद सिरे पर बनेगा निस्पंद। ऑप्शन आ जाएगा आपका बी। फिफ्थ का ऑप्शन क्या आ जाएगा भाई? फिफ्थ का ऑप्शन आ जाएगा आपका बी। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स में कहता है कि समान लंबाई की बंद और खुली, समान लंबाई की क्या है, बंद है और खुले आर्गन पाइप की मूल आवृत्तियों का अनुपात क्या होगा। पहला क्या दिया है, बंद दिया है, तो बंद के लिए, क्लोज के लिए जो फ्रीक्वेंसी होती है हमारी वो होती है वी अपॉन फोर एल, और ओपन के लिए जो फ्रीक्वेंसी होती है V upon two L. Same लंबाई के लिए इनका रेशियो निकालना है तो डिवाइड कर देंगे तो कितना आ जाएगा रेशियो, ये आ गया हमारा टू रेशियो फोर और ये आ जाता है भाई हमारा वन रेशियो टू। ये क्या आ जाता है, वन रेशियो टू आ जाता है। ऑप्शन आ गया हमारा सिक्स का सी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है आपका, खुले आर्गन पाइप के स्वरों की आवृत्ति उसकी मूल स्वरों की आवृत्ति की पूर्ण गुणज होती है। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या कहा है? क्वेश्चन नंबर सेवन में कहा है कि खुले आर्गन पाइप में जो मूल स्वर होता है, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होती है। फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या होती है? कंप्लीट मल्टीपल होती है। फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या होगी? कंप्लीट मल्टीपल होगी फ्रीक्वेंसी की। तो क्या कहेंगे हम इसे? पूर्ण गुणज कहेंगे। और सेवन का ऑप्शन आ जाता है हमारा ए। क्वेश्चन नंबर सेवन का क्या आ जाएगा? ऑप्शन आ जाएगा हमारा ए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट देखिए। क्वेश्चन नंबर एट में कहता है कि आर्गन नली या आर्गन पाइप से उत्पन्न स्वर की आवृत्ति नली की लंबाई के व्युत्क्रमानुपाती होती है। देखो जो फ्रीक्वेंसी होती है क्या होता है हमारा, nu equals to V upon four L. तो इस फॉर्मूले से हमें पता चलता है कि जो फ्रीक्वेंसी है पाइप की लंबाई के क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। पाइप की लंबाई के क्या है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, व्युत्क्रमानुपाती है। तो आपका ऑप्शन आ जाएगा एट का बी। क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं। नाइन टेन, देखो भाई क्वेश्चन नंबर नाइन थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ क्वेश्चन को। ये कहता है बंद आर्गन पाइप के सिरे पर, क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या कहता है, बंद आर्गन पाइप के सिरे पर अनुनाद उत्पन्न होता है तो नली की लंबाई कितनी होगी। नली की लंबाई कहता है क्या होता है, अनुनाद रेजोनेंस जनरेट होता है बंद आर्गन एक सिरे पर। ठीक है, तो इसमें नली की लंबाई जो एल इक्वल्स टू होती है लैम्डा अपॉन फोर आ जाती है, लैम्डा अपॉन फोर आ जाती है। या ये कह ले कि लैम्डा इक्वल्स टू क्या होता है हमारा फोर एल होता है। लैम्डा इक्वल्स टू क्या होता है, फोर एल होता है रेजोनेंस की कंडीशन में। ठीक है, रेजोनेंस की कंडीशन में। और फॉर्मूला क्या होता है लैम्डे का, लैम्डा का फॉर्मूला होता है हमारा four L upon two M minus one. तो यहाँ रेजोनेंस की कंडीशन में जब हम एम की वैल्यू वन रखेंगे, एम की वैल्यू वन रखेंगे अनुनाद की कंडीशन में, तो एम की वैल्यू वन रखने पर क्या आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा lambda equals to four L और एल इक्वल्स टू क्या आ जाएगा लैम्डा बाई फोर। तो आपका नाइन्थ का ऑप्शन आ जाएगा डी। नाइन्थ का ऑप्शन क्या आ जाएगा, नाइन्थ का ऑप्शन आ जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर आपका टेन, क्वेश्चन नंबर टेन में कहा है भाई यदि किसी बंद और खुले आर्गन पाइप द्वारा उत्पन्न ध्वनियों की मूल आवृत्ति असमान है, यानी कि वी ओपन और वी क्लोज दोनों क्या है, सेम है, तो ये कहता है कि उनकी लंबाइयों का अनुपात क्या होगा। बंद, अच्छा वी क्लोज और वी ओपन ये दोनों सेम है, तो वी क्लोज के लिए क्या होगा हमारा V upon four L one होता है और इसके लिए होता है V upon two L two, V upon two L two. तो वी से वी कैंसिल हो गया, ये दोनों सेम है, तो इधर आया one upon one equals to, ये ऊपर चला गया Two L two upon four L one, ये वन और ये टू, तो L one ratio L two यहाँ से आ जाता है हमारा one ratio two. L one ratio L two क्या आ जाता है हमारा वन रेशियो टू आ जाता है, और लंबाइयों का अनुपात क्या आ जाता है भाई वन रेशियो टू, और टेन का ऑप्शन आ जाएगा आपका ए। टेन का क्या आ जाएगा ऑप्शन ए आ जाता है भाई, ठीक है। टेंथ का ऑप्शन क्या आ गया ए। क्वेश्चन नंबर अलेवन देखिए, क्वेश्चन नंबर इलेवन, अनुनाद स्तंभ नली में रेजोनेंस में जो एंड करेक्शन दिया था रेजोनेंस के लिए, अनुनाद स्तंभ ट्यूब जो है रेजोनेंस ट्यूब के लिए एंड करेक्शन दिया था, तो लाप्लास का एंड करेक्शन जो था वो कितना था हमारा, वो था हमारा zero point six R, zero point six R के इक्वल करेक्शन था। उसने कहा था कि भाई थोड़ा सा ऊपर बनता है, ठीक है। तो क्या आ गया हमारा क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन आ जाता है सी। ये तो आपको याद रखना है, सीधा कितना होता है जीरो पॉइंट सिक्स आर। अंत्य संशोधन एंड करेक्शन कितना दिया था कि भाई जो नोड या एंटी नोड बनता है वो बिल्कुल एंड पर न बनकर थोड़ा सा ऊपर बनता है, और कितना ऊपर बनता है जीरो पॉइंट सिक्स आर ऊपर बनता है, ठीक है, नोड या anti node. Question number twelve as six की तरह ही है, जैसे सिक्स था ऐसा ही हमारा क्या है ट्वेल्व है। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व और सिक्स, ट्वेल्व का हमारा क्या था, सिक्स का था हमारा वन रेशियो टू, तो ट्वेल्व का भी क्या होगा वन रेशियो टू, ऑप्शन आ जाएगा ट्वेल्व का ए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एल लंबाई वाले बंद आर्गन पाइप में वायु स्तंभ के कंपन की फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी क्या है, न्यू है। तो मूल आवृत्ति के लिए खुले आर्गन पाइप की लंबाई कितनी होगी, खुले आर्गन पाइप की लंबाई कितनी होगी, लैम्डा इक्वल्स टू होता है भाई टू एल खुले आर्गन पाइप के लिए। खुले आर्गन पाइप के लिए लैम्डा इक्वल्स टू कितना होता है, टू एल होता है, या L equals to lambda by two होता है, ठीक है। तो यहाँ हमारा पूछा है वेवलेंथ कितनी होगी, लैम्डा इक्वल्स टू हो जाएगी हमारी टू एल के, लैम्डा इक्वल्स टू कितना हो जाएगा टू एल के, तो ऑप्शन आ जाएगा आपका डी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन और फिफ्टीन दो क्वेश्चन बचते हैं। बंद आर्गन पाइप में उत्पन्न सभी अधिस्वरक ओवरटोन्स, बंद आर्गन पाइप में जो ओवरटोन्स उत्पन्न होते हैं, अधिस्वरक उत्पन्न होते हैं, वो कैसे होते हैं? बंद आर्गन पाइप में हमेशा ओड अधिस्वरक होते हैं, विषम, तो ऑप्शन आ गया बी, ठीक है भाई। क्या होता है, ओड हार्मोनिक्स या ओड ओवरटोन्स उत्पन्न होते हैं, ठीक है, ऑप्शन आ गया B. Question number fifteen last question है हमारा इस चैप्टर का, लास्ट क्वेश्चन है। ये कहता है कि जब एक कंपित स्वरित्र अनुनाद स्तंभ पर रखा जाता है तो प्रथम अनुनाद के स्तंभ में जो एंटीनोड बनता है वो कहाँ बनेगा?
एंटीनोड बनता है कहाँ? खुले सिरे से थोड़ा सा ऊपर बनता है। कहाँ बनता है? खुले सिरे से थोड़ा सा ऊपर बनता है, ये इतना ऊपर बनता है। और कितना? 0.6 आर ऊपर बनता है। कितना ऊपर बनता है भाई? 0.6 आर। तो ऑप्शन आ जाएगा 15 का आपका सी। 15 का ऑप्शन क्या आ जाएगा? सी। ठीक है भाई। तो बच्चों ये हमारे दो चैप्टर के यहाँ इस क्लास में कंप्लीट हो जाते हैं। तो आप जो है साथ के साथ इन्हें करते रहिए, न्यूमेरिकल्स भी आपके चले हुए, पैरेलली दो क्लास आपकी है, दोनों को करते रहिए। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। कल मिलेंगे नए चैप्टर के साथ में, नई क्लास के साथ में। तो तब तक के लिए सभी बच्चों को जय हिंद, thank you very much.